Hello everyone, radio Khanchi 90.4 FM, हम सबका रेडियो में आपका स्वागत है। मेरा नाम सतीश है, guest faculty, coaching for poor PG students, Ranchi university Ranchi. आज के ऑडियो लेसन में हम हाल ही में चर्चा में रहे घटनाओं पे चर्चा करेंगे। चर्चा का पहला बिंदु है पेगासस स्पाईवेयर। हाल ही में वाशिंगटन पोस्ट और भारत में समाचार वेबसाइट the wire ने एक खबर प्रकाशित कर दावा किया कि दुनिया भर के कई पत्रकारों और सामाजिक कार्यकर्ताओं के फोन हैक किए गए और इस हेतु पेगासस स्पाईवेयर नामक एक निगरानी सॉफ्टवेयर का उपयोग किया गया। निगरानी की लीक हुई इस सूची में लगभग 40 भारतीय पत्रकारों के फोन नंबर पाए गए। इस सूची में किए गए फोरेंसिक परीक्षणों ने पुष्टि की है कि एक अज्ञात एजेंसी ने पेगासस सॉफ्टवेयर का उपयोग करके उनमें से कुछ की सफलतापूर्वक जासूसी की है। सूची में कई नामी भारतीय मंत्री, विपक्षी नेता, सरकारी अधिकारी और व्यवसायी भी शामिल हैं। पेगासस एक स्पाईवेयर सॉफ्टवेयर है जिसे इजरायली साइबर सुरक्षा कंपनी एनएसओ द्वारा विकसित किया गया है। एनएसओ का गठन 2009 में हुआ था और ये अति उन्नत निगरानी टूल बनाती है। दुनिया के कई देशों की सरकारें इसकी ग्राहक हैं। पेगासस स्पाईवेयर एक ऐसा सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है जो उपयोगकर्ताओं के मोबाइल और कंप्यूटर से गोपनीय एवं व्यक्तिगत जानकारियां चोरी करता है एवं उन्हें नुकसान पहुंचाता है। इस तरह की जासूसी के लिए पेगासस ऑपरेटर एक खास लिंक उपयोगकर्ताओं के पास भेजता है, जिस पर क्लिक करते ही यह स्पाईवेयर सॉफ्टवेयर उपयोगकर्ताओं की स्वीकृति के बिना स्वयं ही इंस्टॉल हो जाता है। इस स्पाईवेयर के नए संस्करण में लिंक की भी आवश्यकता नहीं होती, यह सिर्फ एक मिस्ड वीडियो कॉल के द्वारा ही इंस्टॉल हो जाता है। पेगासस स्पाईवेयर इंस्टॉल होने के बाद पेगासस ऑपरेटर को फोन से जुड़ी सारी जानकारियां प्राप्त हो जाती है। इसकी प्रमुख विशेषता यह है कि यह पासवर्ड द्वारा रक्षित उपकरणों को भी निशाना बना सकता है और यह मोबाइल के रोमिंग में होने पर डेटा नहीं भेजता। पेगासस मोबाइल में संग्रहित सूचनाएं व्हाट्सएप और टेलीग्राम जैसे कम्युनिकेशन ऐप के संदेश स्पाईवेयर ऑपरेटर को भेज सकता है। यह स्पाईवेयर उपकरण की कुल मेमोरी का पाँच प्रतिशत से भी कम प्रयोग करता है, जिससे उपयोगकर्ता को इसके होने का आभास भी नहीं होता। यह ब्लैकबेरी, एंड्रॉयड, आईओएस और सिम्बियन आधारित उपकरणों को प्रभावित कर सकता है। चर्चा का अगला बिंदु है मंकी पॉक्स। कोरोना महामारी के बीच अमेरिका में करीब 18 साल बाद एक और नई बीमारी सामने आई है। हाल ही में रोग नियंत्रण और रोकथाम केंद्र ने बताया कि टेक्सास शहर में मंकी पॉक्स वायरस संक्रमण का एक दुर्लभ मामला सामने आया है। मंकी पॉक्स एक दुर्लभ लेकिन संभावित रूप से गंभीर वायरल बीमारी है जो फ्लू जैसी बीमारी और लिम्फ नोड्स की सूजन से शुरू होती है और चेहरे और शरीर पर व्यापक दाने के रूप में विकसित होती है। अधिकांश संक्रमण दो से चार सप्ताह तक चलते हैं। यह virus chicken pox virus family से संबंधित है। हाल ही में एक अमेरिका निवासी में मंकी पॉक्स का पता चला था, जिसने हाल ही में नाइजीरिया से अमेरिका की यात्रा की थी।
हालाँकि यह एक दुर्लभ वायरल बीमारी है, लेकिन वर्तमान में यह जनता के लिए खतरे का कारण नहीं है। मंकी पॉक्स के इस स्ट्रेन से घातक संक्रमण 100 में से एक व्यक्ति को होता है। इस मामले से पहले यूनाइटेड किंगडम, इसराइल और सिंगापुर में नाइजीरिया से लौटने वाले यात्रियों में मंकी पॉक्स के छह मामले सामने आए हैं। मंकी पॉक्स वायरस कई तरीकों से फैल सकता है। हालाँकि WHO के अनुसार एक इंसान से दूसरे में संक्रमण काफ़ी कम है। फिर भी संक्रमित व्यक्ति के छींकने, खांसने पर ड्रॉपलेट्स में वायरस मौजूद रहता है, जो कोविड की तरह ही फैल सकता है। इसके अलावा संक्रमित जानवरों के खून, शारीरिक तरल पदार्थ या स्किन से संपर्क में आने के कारण वायरस इंसानों में फैलता है। WHO के मुताबिक मंकी वायरस संक्रमण होने के बाद लक्षण दिखने में 6 से 13 दिन लग सकते हैं। संक्रमितों को बुखार, तेज सिर दर्द, पीठ और मांसपेशियों में दर्द के साथ गंभीर कमजोरी महसूस हो सकती है। लिम्फ नोड्स की सूजन इसका सबसे आम लक्षण माना जाता है। बीमार व्यक्ति के चेहरे और हाथ पांव पर बड़े बड़े दाने हो सकते हैं। अगर संक्रमण गंभीर हो तो ये दाने आँखों के कॉर्निया को भी प्रभावित कर सकते हैं। यदि इलाज की बात की जाए तो WHO के अनुसार वर्तमान में मंकी पॉक्स का कोई इलाज उपलब्ध नहीं है। चेचक के टीकों, जो वैक्सीनिया वायरस से बने होते हैं, को मंकी पॉक्स के खिलाफ सुरक्षात्मक माना जाता है। चर्चा का अगला बिंदु है हरेला पर्व। उत्तराखंड में ऋतुओं के अनुसार अनेक पर्व मनाए जाते हैं। इन्हीं पर्वों में हरियाली का प्रतीक हरेला पर्व भी मुख्य रूप से सम्मिलित है, जो इस पर्वतीय राज्य में एक लोक पर्व के तौर पर मनाया जाता है। हरेला पर्व हरियाली यानी पर्यावरण से जुड़ा हुआ है, जो समृद्धि का प्रतीक है और कृषि प्रधान देश भारत की कृषि संस्कृति का प्रतिनिधित्व करता है। कुछ स्थानों पर प्रकृति संरक्षण के रूप में भी हरेला मनाए जाने का प्रचलन है। हरेला एक हिंदू त्योहार है जो मूल रूप से उत्तराखंड राज्य के कुमाऊं क्षेत्र में मनाया जाता है। हरेला वर्ष में तीन बार चैत्र, श्रावण और आश्विन मास में मनाया जाता है। हालाँकि लोक जीवन में श्रावण मास में पड़ने वाला हरेला को काफी महत्व दिया गया है, क्योंकि यह महीना महादेव को खास प्रिय है। श्रावण का हरेला श्रावण शुरू होने से नौ दिन पहले आषाढ़ में बोया जाता है और दस दिन बाद श्रावण के प्रथम दिन काटा जाता है। आषाढ़ माह की कर्क की संक्रांति के अवसर पर मनाया जाने वाला यह त्योहार संसार को प्रकृति के संरक्षण का संदेश देता है। इस अवसर पर गौरी और माहेश्वर की परिवार सहित पूरे विधि विधान से पूजा अर्चना की जाती है। कर्क की संक्रांति से नौ दिन पहले हरेला घर के पूजा घर में बोया जाता है और दसवें दिन इसे पूजा अर्चना के साथ विधि विधान से काटा जाता है। शास्त्रों के अनुसार कर्क की संक्रांति से नौ दिन पहले यदि अमावस्या पड़ती है तो हरेला अमावस्या से एक दिन पहले बोने का विधान है। हरेला पूजा घर में मिट्टी के पात्र या पीतल या किसी धातु के पात्र में मिट्टी और रेत के मिश्रण में बोया जाता है, जिसमें पाँच, सात या नौ तरह के अनाज बोए जाते हैं। मान्यता है कि हरेला जितना अधिक अच्छा होगा, उतनी ही फ़सल अच्छी होगी। यह कृषि की समृद्धि का प्रतीक है। इसलिए भगवान से हरेले की पूजा के समय अच्छी फ़सल की प्रार्थना की जाती है। यह त्यौहार अत्यंत धूमधाम के साथ मनाया जाता है, जिसका साल भर लोगों को इंतज़ार रहता है। श्रावण मास भगवान शंकर का अत्यंत प्रिय मास है, इसलिए हरेले के इस पर्व को कुमाऊं के कुछ क्षेत्रों में हर काली के नाम से भी जाना जाता है। कुमाऊं के कुछ क्षेत्रों में इस पर्व को शिव पार्वती के विवाह के रूप में भी मनाया जाता है। चर्चा का अगला बिंदु है M H N sixty R multi role helicopter. भारतीय नौसेना ने 16 जुलाई 2021 को सैन डिएगो के North Island Naval Air Station में आयोजित एक समारोह में अमेरिकी नौसेना से अपने M H N sixty R multi role helicopter के पहले दो हेलीकॉप्टर को स्वीकार किया। लॉकहीड मार्टिन कॉरपोरेशन यूएस द्वारा निर्मित M H N sixty R helicopter हर मौसम में कारगर एक हेलीकॉप्टर है, जो अत्याधुनिक एवियोनिक्स सेंसर के साथ कई मिशनों के लिहाज से बनाया गया है। इनमें से 24 हेलीकॉप्टर अमेरिकी सरकार से विदेशी सैन्य बिक्री के तहत खरीदे जा रहे हैं। हेलीकॉप्टरों को भारत के अनेक प्रकार के उपकरणों और हथियारों के दृष्टिकोण से संशोधित भी किया जाएगा। उल्लेखनीय है कि इन हेलीकॉप्टर्स की अनुमानित कीमत 2.4 अरब डॉलर है। भारतीय कैबिनेट ने तत्कालीन अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की ऐतिहासिक यात्रा से पहले फरवरी 2020 में अमेरिका से इन हेलीकॉप्टरों की खरीद को मंजूरी दी थी। M H N sixty R helicopter की अधिकतम स्पीड और क्रूज स्पीड क्रमशः दो सौ सड़सठ किलोमीटर प्रति घंटा और एक सौ अड़सठ किलोमीटर प्रति घंटा है। इसकी रेंज 834 किलोमीटर है। ये हेलीकॉप्टर 8.38 मीटर प्रति सेकंड की रफ्तार से ऊपर की तरफ़ बढ़ सकता है। हेलीकॉप्टर का वज़न लगभग छह हज़ार आठ सौ पंचानवे किलोग्राम है और इसका अधिकतम वज़न दस हज़ार छह सौ उनसठ किलोग्राम है। हेलीकॉप्टर्स की उपयोगिता का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि अमेरिका के अलावा ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण कोरिया, डेनमार्क, सऊदी अरब के पास भी ये हेलीकॉप्टर्स मौजूद हैं। इन एमआरएच के शामिल होने से भारतीय नौसेना की थ्री डायमेंशनल क्षमताएँ बढ़ेंगी। हेलीकॉप्टरों को कई विशिष्ट उपकरण तथा हथियारों से भी लैस किया जाएगा। इन शक्तिशाली हेलीकॉप्टरों पर प्रशिक्षण के लिए भारतीय पायलट दल का पहला जत्था इस समय अमेरिका में ट्रेनिंग भी ले रहा है। इन हेलीकॉप्टर्स के नेवी के बेड़े में शामिल होने से देश की सतह रोधी और पनडुब्बी रोधी युद्धक अभियानों की क्षमताएँ बढ़ेंगी। भारत इन क्षमताओं का इस्तेमाल क्षेत्रीय खतरों से निपटने और अपने देश की रक्षा को मज़बूत करने के तौर पे करेगा। तो इस अंक में इतना ही, मिलते हैं अगले अंक पे। धन्यवाद।